अप सब को जय मसीगी प्रभु का धनिवाद करते हैं आज की इस सुन्दर सुभा के लिए जो परमिश्वर प्रभु येश्व मसीग ने हम सब भाई भेनों के जीवनों में दी है आज की सुभा में हम परमिश्वर के नजदीक आएं अपने मन की बातों को कहें और परमिश्वर के वचन को सुने और उसको अपने जीवन में उतार लें ताकि हम परमिश्वर से आशी स्पाच कें आईए हम सब मिलकर परमेशर के वचन को सुने और उस पर मनन करें और उसके बाद हम सब मिलकर प्रातना में जाएंगे प्रेज लॉड दोस्तों आज सुभे में मैं आपको एक गवाई से उससाइद करना चाहूंगा एक भाई ने हमें बताया कि उनके पापा के पेट में बहुत दर्द रहा करता था और उन पे बहुत सारी फुंसियां हो रखी थी जिस काराण वो लोग बहुत जादा परिशान थे उन्होंने दवाईयां भी की परंतु फर्क नहीं पड़ा परंत उस भाई ने बताया जबसे वो प्रात्ण सुन रहे हैं और प्रात्न कर रहे हैं प्रव येशु मसी ने उनके पूंड रूप से चंगा कर दिया है अब वो भाई और उनके पापा बिल्कुल स्वस्त और बले चंगे हैं मेरे प्रकार से प्रव ये शुमसी ने इस भाई के जीवन में किया उसी प्रकार से प्रव आपके जीवन में भी करेंगे आईए हम परमेशर के वचन के ओर देखते हैं और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ पहला पत्रस उसका पांचों अध्याए और छे पत्रसे जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है इसलिए परमेशर के बलवन्त हाथ के नीचे दीनता से रहो जिससे वह तुमें उचित समय पर बढ़ाएगा उचित समय में परमेशुर आपके जीवन में काम करेगा और आपको बढ़ाएगा क्योंकि परमेशुर समय का परमेशुर है और परमेशुर जानता है कि हमारे लिए ये पर आपके लिए कौन सा समय सबसे सही है उसी समय पर परमेशुर आपको बढ़ाएंगे इसलिए आप पर बल्वंत हाथ के नीचे दीनता से रहो। मेरे परियों जब हम पुराने नियम में देखते हैं जब परमेशों ने इसराइलियों को मिसर देश से छुडा के लेके आया तो उनके लिए लिखा है। परमेशों के बल्वंत हाथ के नीचे यनि कि परमेशों के सामने दीनता और नमरता से रहें। उसके समय का इंतजार करें। वो सही समय पर आपके जीवन में बढ़ाएंगे। आपसे कहना चाहूंगा टाइम अभी नहीं निकला है। आपका समय परमेशों के हातों में हैं और वो आपको सही समय पर बढ़ाएंगे। उचित समय में आपके जीवन में अगभुत आश्यर कर्म को करेंगे। आपकी सोच से बढ़कर आपकी कल्पना से बढ़कर परमेशों आपके लिए करेंगे। प्रभु आपको आसीस दे। आमीन। आईए हम सब मिलकर प्रात्न करें। प्रभु हम आपका धनिवाद करतें पिता। प्यारे प्रभु तेरी पाक उपस्तिती के लिए धनिवाद पिता। जो आज की सुबह में हम सब भाई बहनों के संग में हैं खुदावन। हम तेरा धनिवाद करते हैं प्यारे प्रबुजी, सच में प्रबु तु भला है, तु अच्छा है प्रबु और तेरी करुणा सदा की है पिता, मैं धनिवाद देती हूं पिता, कि आपने पिता परमेश्वर हमें सत्य का आत्मा दिया है, जो हमारी अगुआई करने के लिए हमारे साथ में हर समय मौजूद है, हम धनिवाद करते हैं होली स्पिरिट आपका, ओ प्रबु हम धनिवाद देते हैं प्रबु कि आज के दिन में अपने बेटे और बेटियों को पिता परमेश्वर, अपनी सुर्गय बुद्धी और ज्या के लिए मांगते प्रबु ताकि स्वस्त रहकर ये पूरा परिवार, ये भाई, ये बहन पिता तुझ में बढ़ने पाएं और तेरी महिमा को करने पाएं परमेश्वर, प्रबु तेरी शांती, आनंद, खुश्यां भर पूरी आज की सुभा में इनके जीवनों में आएं पिता, इनकी काम जहके दिन में सफल होने पाएं और प्रबु आपकी आशिष इनके जीवन के आएं परमेश्वर, हम धनिवाद देते हैं आपके जीवित कल तेरे जीवित वचन के लिए प्रभू जो आज की सुभा में हमने सुना प्रभू और जो प्रभू वचन के द्वारा जो भी बातचीत आपने हमसे किया प्रभू इस वचन के अनुसार हम अपनी जीवन में चले प्रभू क्योंकि तेरा जीवित वचन अमारे मार्ग के लिए प्रभु प्रकाश का उजियाला का काम करता है परमेश्वर, धनिवार देते हैं पिता, प्यारे प्रभु सच में मेरे पिता कि हम सब प्रभु दीन ता से तेरे बलवंत हातों के नीचे रहने पाए परमेश्वर, हम सब को तो दीन बना, ता कि परमेश्वर हम अपने जीवनों में प्रभु जी, प्रभु उस सफलता को पा सके, जो प्रभु आपने प्रभु सही समय के लिए निउक्त की है परमेश्वर, प्रभु आप इन भाए बैनों को बढ़ाईए प्रभु, इनके जीवन में आप इने सही स से तेरे बलवंत हातों के नीचे रहने पाएं परमेश्वर हम धनिवाद करते हैं पिता धनिवाद करते हैं पिता आज की सुबा में प्रभू हम बच्चों के लिए प्रात्न करते हैं प्रभुजी हर एक बच्चे को आपकी उपस्तिती में लेकर आते हैं यदि इस समय प्रभू जो बच्चे इस प्रोग्राम को वाच कर रहे हैं पिता यदि वह इस प्रात्न को सुन रहे हैं प्रभू आपकी आशिशे इनके पास आए तेरा वचन कहता है कि तु बच्चों से प्रेम करता है तुने कहा कि बच्चों को मेरे पास आने चगे हैं पिता उन सब के लिए मैं प्राद न करती हूं, पिता कि बच्चों पर आपका अनुग्रह बना रहे। प्रभू ये बच्चे प्रभू आने वाले समय का भविश्य हैं, पिता पर प्रबू जो भी बच्चे प्रबू मानसिक रूप से शारिरिक रूप से कमजोर है पिता आप उन्हें चूकर प्रबू येश्य मसी उनकी कमजोरियों को दूर करें जो बच्चे पढ़ने में कमजोर है पिता येश्य मसी नासरी के नाम से पिता उन बच्चों की हर एक कमजोर येश्यो के नाम से दूर कर प्रभू और उन्हें अपनी बुद्धी से भर पिता ताकि उस बुद्धी को इस्तमाल करके प्रभू वो हर एक कमजोर बातों पर बलवन्त होने पाए प्रभू लौर्ड मैं प्रात न करतें कि बच्चों को गलत संगती में पढ़ने से बच्चा प्रभू प्रभू एडिक्शन में पढ़ने से बच्चा प्रभू येश्यो मसी लौर्ड क्योंकि इनका भविश्य तुझ में उजवल है पिता हम प्रात न करतें प्रभू जो बच्चे प् उन्हें ब्लेस करें और उन्हें नानप्रकार की गलत काम में वैविचार में प्रभू फोन एडिक्शन में पढ़ने से आप उन्हें बचाएं और बच्चे प्रभू तुझसे प्रात्न करें तेरे वचन को पढ़ें और प्रभू अपने सफलता को तुझसे पाने पाएं प् अज अच्छे सब्सक्राइब करें को अधनी पत Dieva और गले रहें पिता। दर्द में है प्रभू ये इश्यू के नाम सम कहते हर एक बिमारी हर एक दर्द इनके शरीरों से निकल कर चला जाए प्रभू हम प्रात्न करते प्रभू कोर्ना वाइरस से जो पीडित है प्रभू जी जो परिवार जो बच्चे जो नौजवान जो बुजर्क प्रभू कोर्ना वाइरस की लपेट में आए है प्रभू जी हम दुआ करते प्रभू कि कोर्ना वाइरस उनके शरीरों से नस्ट होन करें धनिवाद पिता और प्रभू ये जिस भी बीमारी से पीडित है ये शुके नाम से वो बीमारिया इनके शरीरों से निकल जाए नौजवान चंगे हो जाएं, बुजर्ग चंगे हो जाएं, बच्चे चंगे हो जाएं, बहने और भाई चंगे हो जाएं, ये शुके नाम से लौड आप इनके सुधी लेकर प्रभू इने चंगा करें, प्रभू आपका वचन कहता है, वही तो तुम्हारे अधर्मों को शमा करता और करते प्रभू कि आप इने हर एक दुर्गटना से बचाएं प्रभू और इनके कामों को आप सफल करें धन्यवाद देते हैं प्रभू हम सब कुछ तेरे हातों में सौपते वे प्रात्ना बिंती उध्धार करता मसी ये शुके नाम से मांग लेते हैं आमेन आमेन और आमीन तो दोस्ता हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आप हमारे साथ में इस प्रात्ना में बने रहे हम आसा करते हैं कि परमेशन ने आपको वचन और प्रात्ना के द्वारा बहुतायत से आसित किया होगा और आप हमें अपने प्रात्ना निवेदनों को भेजे ताकि हम आपके Facebook में और हमारे दूसरे चैनल Prayer for All पर भी फॉलो कर सकते हैं वहां पर भी हम आपके लिए और आपके परिवार के लिए प्रात्न करते हैं प्रभव आपको आसीस दे जैंड़